पिछले वीडियो में आपने देखा तीन ताल, दादरा, जब ताल और उसके कुछ प्रकार आज हम आपको तबले पर बजने वाली एक ताल बता रहे हैं जिसका नाम है चार ताल इसको चो ताल भी कहते हैं चार ताल या चो ताल बारा मात्रा की होती है और पखावज पर बसती है जिस तरह से तीन ताल तबले की प्रमुख ताल है उसी प्रकार पखावज की प्रमुख ताल चार ताल या चो ताल हैं तबले में तिन ताल के बॉल मुलायम होते है और पकावज के बॉल खुले, जोरदार, गंभीर होते हैं जिसमें धाधा, गदिगन, दिन्ता, तेटे, घान ये सारे बॉल होते हैं तो अभी हम चार ताल के बारें बता रहे हैं, यह ताल बारा मात रखा होता है, गिंते जैसे ने गिंता बताया है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आच, नौ, दस, ग्यारा, बारा, बारा के बार फिर हमारा एक जहा से चलते हैं, वहीं आता है, अब बोल है, धा, धा, दिन, ता, किट, धा, दिन, ता, ते, टे, कत, गदी, गण, धा, ठीक है, यह चार ताल, बारा मात रखा की हैं, और इसके छे विभाग हैं, विभाग में अब आप सब लोग समझ गए हैं, कि ताली होती है और खाली होती है, तो इसमें चार ताली है, और दो खाली है, चार ताली और दो खाली मिदा के छे विभाग हो गए हैं, ताली है, पहले तो हम गिंती से बताते हैं, कि कौन-कौन से मात्रा पर ताली है, और कौन से मात्रा पर खाली है, देखिएगा, एक, दो, पर ताली है, तीन, चार, पर खाली, पाच, छे, पर दूसरी ताली, साथ, आठ, पर दूसरी खाली, उसके बाद, नौ, दस, और ग्यारा, बारा, फिर बारा के बाद, यानि, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, जारा, बारा, एक, ये तो हमारा, ताल का जो मात्रा है, उसके ताली खाली हो गई, अब इसके बोल बताते हैं, था, था, दिन, ता, किट, था, दिन, ता, तेट, कत, गदी, गण, था, ठीक है, अब एक बार फिर से देखते हैं, वन, टू, थे, स्टार, धा, धा, दिन, ता, किट, धा, दिन, ता, केट, कत, गदी, गण, था, अच्छा, जैसे, आप सोच रहे हों कि हम कभी इधर से गिनते हैं, एक, तो कभी इधर से गिनते हैं, तो दो मात्रा हमें खाली पे दिखानी है, जैसे एक, दो, के बाद तीन, चार अगर खाली पे दिखाना है, तो तीन, चार यहां भी हो सकता है, सही है, तीन, चार यह भी सही है, या तीन, ये भी सही है तो उसमें ये मत सोचेगा कि हमने इधर से बताया है और आपने कहीं और से इधर से सीखा है तीन चार तो इसमें कंफ्यूज मत होईएगा ठीक है अब हम केवल ताली देंगे और आपको ठेका बोलना है जो अभी बताया है साथ में आपके लिखा हुआ भी आ रह ठीक है अब मैं आपके साथ फिर से बोलता हूँ वन डू थे साथ था धा दिन ता ठीट धा दिन ता तेटे कत गधी गन था ठीक है अब हम इसको बजाते हैं तबले पर हम बजा रहे हैं चारता और यह पखावज की प्रमुक्ताद है यह आप जान गया है तो अब तबले पर जब बजाएंगे तो खुले अंग से बजाएंगे एक होता है बंद अंग तबले का खुला अंग पखावज का तो जो हम यह मत ना बजाते हैं यहां पे जैसे ना तो हमारा पहला बोल है धा धा ठीक है धा धा तिन ता अहम दिन यहां ता नहीं हमने बजाया अब ते टे आपको पहले से मालूम है कैसे का त का यहां पे हैं ता यहां पे हैं यह बंद देखाते हैं हमें बजाना है का त पखाओ ज्वाला तो का त अंतर हुआ ना देखिए अंतर खुला तो का त गा दी और गा न ठीक है तो था था इन ता कीट था दिन ता ते पे कत गदी गणा ठा अब देखिएगा इसके बोल फुले हैं अभी थोड़ा सा एक्जामपल देते हैं जैसे अंतर हैं ते तो कीट देखिए गा है तो तो इस इस चार तान का एक गुंद आप बोलिएगा और बजाईएगा फिर इसके बाद बोशे बताईएगा कि कहीं पर समझ का होगी तो हम से लिएगे ठीक है धन्यवाद झाल